अपना नेक्स टॉपिक डिसकस करते हैं तो स्टिटी के कितने टाइप्स होते हैं तो बेसिकली एस्टिटी के टू टाइप्स होते हैं एक होता है हमारा स्टिटी के बार में पढ़ा था इसको हम दुबारा एक बार देख लेते हैं सिंथिसाइज अट्रिब्यूट क्या होता है जब भी ए प्रिड्यूस बी है तो इस टाइप से कोई ग्रैमर बनेगी इसमें जो एक की वैल्यू है वो किसकी वैल्यू पर डिपेंड है बी और सी की मlden जब पारन्ट नोड की वैल्यूस के चाइल्ल नोड पर डिपेंड करती है तो इस एक की वैल्यू अगर हम फाइं करेंगी तो बी की वैल्यू क c की value is equals to d की मतलब अपने siblings पर depend होती है so that is inherited attributes ठीक है तो अब हम यहाँ s attributes and l attributes के बारे में study करते हैं कि basically इसमें होता क्या है तो जो s attribute होता है यह only synthesize attribute लेता है मतलब कि s attribute में हमेशा कोई भी grammar होगी तो उसमें synthesize attribute ही लिया जाएगा like यह जैसे मैंने quick explain किया a produce b c and d और अगर a की value b dot value है तो यह क्या होगा synthesize attribute होगा तो वो s attribute कहलाता है ठीक है और l attribute में क्या होता है synthesize and inherited बोथ दोनों हो सकते हैं ठीक है तो यह synthesize तो यहाँ पर explain करी दिया inherited में क्या होता है inherited attributes में actually हम b की value जैसे की ऐसा हो सकता है like b dot value is equals to a dot value यह हमारी synthesize value होगी लेकिन साथ में यह क्या बोल रहा है only left side अगर वो sibling पर depend है तो सिर्फ left side के उस पर होगा like c की value c dot value is equals to b dot value ठीक है तो यह भी हमारा l attributes होता है मतलब वो right side पर depend नहीं होना च्छी left side पर होगा तो that is considered होगा ठीक है next है हमारा semantic action placed right end ठीक है अगर हम इसकी grammar में हम देखते हैं तो जो semantic actions होते हैं वो हमेशा हम अपने right end पर लिखते हैं ठीक है देखा जाए तो हमारा l attributes जो होता है वो ज्यादा powerful होता है comparatively to s attribute क्योंकि इसमें हमें सिर्फ right side में placed करना पड़ता है और इसमें हम कहीं पर भी place कर सकते हैं यह होता है bottom up यानि कि a की value b c and d है तो bottom up मतलब कि a की value जो होगी वो इन पर depend होगी like यह ऐसे कर बॉटम से upper depend होगी और जो हमारी यह होती है यह होता है depth first b c and d तो यह ऐसे चलेगा b c and d depth and then left to right depth में then left to right तो यह हमारा क्या होता है l attribute होता है ठीक है तो this is the basic difference between s attributes and l attributes तो हमने इसमें क्या देख अपनी इस वीडियो में basically sgt के two types होते है first one is l attributes and second one is s attributes इसमें हमने synthesize and synthesize and inheritance भी देखा की attributes क्या होते है synthesize attributes में मतलब कि जब parent की values के child पर depend करती है that is synthesize and inheritance में क्या होता है parent चाइल की value parent पर depend करें या फिर siblings पर depend करें that is inherited attributes तो जो हमारा s attributes होता है वो only synthesize attributes लेता है और जो हमारा l attributes होता है वो synthesize और inheritance दोनों ले सकता है बन एर inheritance में siblings है वो only left side को consider करता है ठीक है और इसमें जो semantic actions placed होते हैं वो सिर्फ right end पर होते हैं जबकि इसमें क्या होता है हम कहीं पर भी उसे place कर सकते हैं यह s attributes जो है वो bottom up procedure है और l attributes जो है वो depth first and left to right है तो i hope आपको यह video पसंद आया हो और आपके लिए helpful हो कि basically sdt क्या होता है कितने types का होता है अगर आपको मेरा video helpful लगा तो please अपना feedback ज़रूर दे और video को like and subscribe ज़रूर करे चानल को thank you so much bye होगीजल होगीजल